जय हिंद दोस्तों, कोरोना के मामलों में कमी को देखते हुए देश भर में एक बार फिर से जुलाई से कॉलेज खोले जा रहे हैं। इसके साथ ही दूसरे सभी शैक्षिक संस्थानों को भी खोला जा सकता है, लेकिन अभी संस्थानों में परीक्षा दाखिले और शोध कार्य की अनुमति ही है, वही रहेगी। कोरोना संक्रमण की स्थिति को देखते हुए देश भर में अनलॉक की प्रक्रिया तेज हो गई है। ज्यादातर राज्यों में बाजार, मॉल, रेस्टोरेंट, पार्क आदि खोल दिए गए, लेकिन स्कूल, कॉलेज समेत कई ऐसे शैक्षिक संस्थान हैं जो अभी भी बंद हैं, जिन्हें जल्द ही खोलने की तैयारी शुरू कर दी गई है। माना जा रहा है जुलाई में कोरोना संक्रमण की स्थिति की समीक्षा के बाद शैक्षिक संस्थानों में दाखिले और जो परीक्षा की प्रक्रिया है उसकी अनुमति दे दी जाएगी। फिलहाल राज्यों में इस संबंध में अपनी अपनी राय देनी शुरू कर दी है। कोरोना संक्रमण की स्थिति की समीक्षा के बाद ही इस पर टोटल अंतिम फैसला जो है वो लिया जाएगा। शैक्षिक संस्थानों से जुड़े शिक्षकों और दूसरे कर्मचारियों के वैक्सीनेशन पर जोर देना प्रक्रिया जो है सरकारों ने शुरू कर दी है। सभी राज्यों को इस संबंध में जरूरी पहल करते हुए निर्देश जारी कर दिए। सूत्रों के मुताबिक अभी कक्षाएं लगाना यानी कि छात्रों को बुलाना जो है वो अभी शुरुआत नहीं की जाएगी, क्योंकि उससे संक्रमण फैलने का खतरा ज्यादा बना रहेगा। शैक्षिक संस्थानों को खोलने का मकसद दाखिले और लंबित परीक्षाएं आदि प्रक्रियाओं को तेजी से कराने का है, क्योंकि जुलाई में दसवीं और बारहवीं के भी नतीजे आने वाले हैं। कोरोना की संभवत जितनी भी तीसरी लहर है, पूरी तरह से स्थिति साफ होने के बाद ही छात्रों को इसमें बुलाया जाएगा। अगर राज्यों की राय की बात करें तो राज्यों की स्थिति देखकर निर्णय लेने की छूट दी गई है। इस पहल में इसलिए तेजी की गई है क्योंकि जुलाई और अगस्त में इंजीनियरिंग में दाखिले के लिए जेईई मेन से लंबित दो परीक्षाएं और मेडिकल से जो परीक्षाएं हैं उसका अभ्यर्थी लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। इसमें ज्यादातर परीक्षा केंद्र शैक्षिक संस्थान होते हैं। यहाँ पर उस समय शुरुआती में जैसे तेलंगाना, बिहार है, कई राज्यों ने जुलाई से शैक्षिक संस्थानों को खोलने का ऐलान कर दिया। इसी बीच केंद्रीय विद्यालय संगठन और नवोदय विद्यालय भी इस योजना पर कार्य कर रहे हैं। उसमें पहले नौवीं से बारहवीं तक के बच्चों को बुलाया जाएगा। वहीं केंद्रीय विश्वविद्यालय सहित उच्च शिक्षक संस्थानों के अंतिम वर्ष और शोध के छात्रों को बुलाए जाने की बात कही जा रही है। गौरतलब है कि कोरोना की तीसरी लहर में बच्चों पर सबसे ज्यादा खतरे की आशंका जो है वो जताई जा रही है। यूपी की बात करें, यूपी में तो एक जुलाई से स्कूल खुल ही रहे हैं। अभी तक यूपी सरकार ने राज्य को स्कूल खोलने की घोषणा कर दी। उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा है कि बीस मई से सभी राज्यों के सभी स्कूल कॉलेज बंद पड़े हैं जो वो खोल दिए जाएंगे। छात्रों के लिए अनलॉक जो की प्रक्रिया है वो शुरू हो जाएगी। अनलॉक शिक्षण के लिए स्कूल कॉलेज व अन्य शैक्षिक संस्थान कॉलेज जो है वो बंद रहे। राज्य सरकार ने अपने अपने दिशा निर्देशों में साफ कर दिया है कि कक्षाएं संचालित नहीं की जाएंगी, ऑनलाइन कक्षाएं चलेंगी। शिक्षकों को, सभी शिक्षकों को यहाँ पर बुलाया जाएगा। सरकार ने कहा है कि बेसिक, सेकेंडरी, हायर सेकेंडरी स्कूलों को कर्मचारियों को, प्रशासनिक को स्कूल आने की जो है वो परमिशन दे दी गई है। इस बारे में प्रदेश के शिक्षा विभाग के अधिकारी पीएन सिंह ने बताया है कि प्रदेश में स्कूल एक जुलाई से खोल दिए जाएंगे, लेकिन अभी बच्चों को स्कूल नहीं बुलाया जा सकता। इसके अलावा दसवीं बारहवीं की बोर्ड परीक्षा का रिजल्ट निर्धारण में शिक्षक जो है अपनी अहम भूमिका निभा रहे हैं, तो स्कूल अभी कुल सिर्फ तीस जून तक बंद रहेंगे। अगर बिहार की बात करें तो बिहार एक जुलाई से अनलॉक कक्षाएं जो है यहाँ पर चालू हो जाएंगी।
बिहार बोर्ड ने दसवीं और बारहवीं की परीक्षा आयोजित कर चुका है और परिणाम को घोषित कर दिया है। स्कूल कॉलेज खोलने को लेकर शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कह दिया कोरोना के मामले जो है वो कम हो गए हैं, तो राज्य सरकार शिक्षा विभाग दोनों ही शैक्षिक संस्थान खोलने के पक्ष में है। ज्यादा स्कूल कॉलेज बंद होने पर छात्रों को नुकसान हो रहा है। पांच अप्रैल से बंद राज्य के शैक्षिक संस्थान चरणबद्ध ढंग से जो है वो खोले जाएंगे। पहले उच्च शिक्षा के संस्थानों को खोला जाएगा, फिर उसके बाद माध्यमिक और उसके बाद जो है मध्य, इसके अंत में प्राथमिक विद्यालयों को खोला जाएगा। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि सरकार और विभाग चाहती है कि हालात बेहतर रहें तो जुलाई में शैक्षिक संस्थानों को खोल दिया जाएगा। दिल्ली की बात करें, दिल्ली में चल रहे कोरोना संकट के बीच स्कूल जो है वो ऑनलाइन मोड पर ही काम करते रहेंगे। अगर बात करते हैं मध्य प्रदेश की, तो कोरोना संकट की रफ्तार जो है उसमें कमी हो गई है और मध्य प्रदेश के प्राइवेट स्कूलों में एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ऐसे में संभावना है कि एमपी की जो कक्षा पहली से बारहवीं तक के स्कूल है वो जल्द खुलने वाले हैं। एमपी के स्कूल मंत्री जो हैं इंदर सिंह परमार, उन्होंने कहा है अभी स्कूल को खोलने को लेकर कोई स्थिति साफ नहीं है। इस संबंध में कैबिनेट का जो भी सामूहिक फैसला आएगा वो हम अपडेट करेंगे। आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं और इस तरीके की अपडेट्स के लिए सबसे पहले पाने के लिए आप मेरे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। साथ ही साथ online earning, work from home, online teaching या फिर मोबाइल अर्निंग ऐप की डिफरेंट वीडियोस को देखने के लिए मैंने प्लेलिस्ट आप लोगों के लिए क्रिएट कर रखी है। ऐसी सभी वीडियोस जो है आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगी। गवर्नमेंट जॉब की सभी वैकेंसी, शिक्षा जगत की बड़े बड़े अपडेट्स के लिए आप मेरे चैनल से जरूर जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा देना, क्योंकि तभी मेरी सारी लेटेस्ट वीडियोस जो है आप तक सबसे पहले पहुंचने वाली हैं। Thank you so much guys, thank you so much for coming to my channel.